नमस्ते मेरे प्यारे यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करूंगी आप लोग बहुत अच्छे होंगे, हम लोग भी अच्छे हैं। स्वागत है आप सभी का आपके अपने ही चैनल स्वाति भक्ति एंड ब्लॉग में। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से निवेदन करना चाहूँगी कि हमारे वीडियो को पूरा देखा कीजिए। मैं आप सभी के लिए बहुत ही खास वीडियो लेकर के आती हूँ। खास तिथि, खास पूजा की मुहूर्त, खास उपाय, इसलिए आप अगर वीडियो देखेंगे या सुनेंगे तो आपको पूजा पाठ करने में बहुत ही ज़्यादा सहायता मिलेगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है। जैसा कि आप सभी को पता है, सावन 4 जुलाई से ही प्रारंभ हो चुका है और 31 अगस्त को ख़त्म होगा। सावन का कल पहला सोमवार है, यानी कि बहुत ही ज़्यादा खास दिन, क्योंकि आप सभी को पता है 900 वर्षों के बाद ऐसा सावन आया है। इसलिए इस बार की पूजा की विधि, पूजा की मुहूर्त और पूजा का अलग-अलग उपाय होने वाला है। इसलिए आपको किसी भी तरह का कोई भी अगर दुविधा है मन में कि पूजा कैसे करें, कब करें, कितने सोमवार करें, अगर पहली बार सोमवार कर रही हैं तो करें या ना करें, आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। आज मैं आपको बताऊंगी कि सावन यानी कि 10 जुलाई पहला सोमवार को सुहागन महिलाएं हरी चूड़ियों का कुछ ऐसा उपाय कर सकती है जिससे उनके घर में अगर धंधा को लेके किसी भी तरह का कोई भी कमी है या पैसों को लेके किसी भी तरह का कमी है तो वह दूर जरूर होगा। साथ ही साथ बहुत दिनों से अगर कोई भी कार्य के लिए बार-बार प्रयास कर रहे हैं लेकिन फिर भी उस कार्य में सफलता नहीं मिल रहा है, तो आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ और अच्छा होने वाला है। इसलिए प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों, आप सभी को पता है सावन माह का पहला सोमवार 10 जुलाई को है, यानी कि कल। आज कुछ खास आपको उपाय करना होगा, यानी कि रविवार के दिन। सबसे पहले आज हम लोग नहाए खाए करते हैं। जैसा कि आप सभी को पता है, नहाए खाए में बाल पे से नहाना चाहिए, उसके बाद ही आप सभी को कुछ भी खाना चाहिए। ऐसा करने से यह कहलाता है कि कल अगर आप कोई भी व्रत रखती हैं अगले दिन, तो उसके एक दिन पहले आपको स्नान आदि करने के बाद ही कोई भी भोजन ग्रहण करना चाहिए। तो आप सभी को मैं एक बात और बता दूं।
सुहागन महिलाएं हर सावन में हरी हरी चूड़ियाँ पहनती हैं, चाहे तो वह सोमवार के दिन भी पहनती हैं, नहीं तो सावन शुरू होने के पहले भी वह पहन लेती हैं। जैसा कि 4 जुलाई को सावन शुरू हो चुका था तो बहुत सारी महिलाएं हाथ में हरी हरी चूड़ियाँ पहन ली होंगी। लेकिन सोमवार के दिन जब आप पूजा पाठ कर लेती हैं, जैसे कि सुबह स्नान आदि, पूजा स्थल साफ सफाई करने के बाद, पूजा करने के बाद घर में अगर पूजा कर लेती हैं और मंदिर जाने के पहले आपको नई नई हरी हरी चूड़ियाँ ज़रूर पहनना चाहिए। अगर आप पहले से पहन रखी है तो कम से कम दो दो चूड़ी आपको दोनों हाथ में ज़रूर पहन लेना चाहिए, क्योंकि सावन तो 4 जुलाई को प्रारंभ हो चुका है, लेकिन सावन का सबसे खास दिन होता है सोमवार। इसलिए सोमवार के दिन हरी हरी चूड़ियाँ आप सभी को ज़रूर पहनना चाहिए। अब मैं आपको हरी चूड़ियों का कुछ ऐसा उपाय बताऊंगी जिसे करने से आपके घर में किसी भी तरह का, चाहे वह पैसा से ले, आर्थिक स्थिति, शारीरिक स्थिति, किसी भी तरह से कोई भी समस्या हो, वह दूर जरूर होगा। दोस्तों, कहा जाता है कि किसी भी घर में एक महिला ही होती है जो कि पूजा पाठ करके घर में सुख शांति, माँ लक्ष्मी का आगमन करती है। एक महिला ही पूजा पाठ करती है अपने पति के लंबी आयु के लिए, उनके सुख और शांति के लिए, बच्चों के दीर्घ आयु के लिए। इस बार इस सावन में महिलाओं को हरी चूड़ियों का यह उपाय अपने घर के सुख शांति, पति की लंबी आयु, बच्चों के दीर्घ आयु और पैसा में कभी भी कमी ना हो, इसके लिए यह उपाय करना ही करना चाहिए। उपाय बहुत ही ज़्यादा सरल है। आपको सोमवार के दिन, जैसे कि आप मंदिर जाती हैं, हम सब जानते हैं कि वट सावित्री में हम लोग वट पेड़ के नीचे बहुत सारा श्रृंगार का सामान रखते हैं। आप सभी को पता है श्रृंगार के सामान में हम लोग सब कुछ रखते हैं जो माता रानी को चढ़ाया जाता है। इसी तरीका से आपको सोमवार के दिन माँ पार्वती को हरी हरी चूड़ियाँ चढ़ाना है। इसका उपाय आप सभी को यह करना है कि पहले ही, यानी कि आज ही रविवार के दिन आपको एक नया हरी चूड़ियों का डब्बा ले आना है और कल जब आप पूजा पाठ करने के लिए मंदिर जाएंगे तो इस डब्बा को अपने साथ में लेके जाइएगा। डब्बा का आधा चूड़ी आपको माँ पार्वती के पास रख देना है, यानी कि जब आप पूजा पाठ कर रही हैं, फूल, बेलपत्र, प्रसादी आदि दे रही हैं, चढ़ा रही हैं, तो उसी समय आपको आधा चूड़ी वहाँ पे रख देना है। माँ को यह कहते हुए रख देना है कि हमारे घर में सुख शांति बनी रहे, पति की आयु लंबी रहे, उनमें पैसों की वृद्धि हो, घर में की आर्थिक स्थिति हमेशा ठीक हो। इस तरीक़ा से आपको चूड़ी रख देना है। अगर आप देख रही हैं वहाँ रखने का कहीं कोई जगह नहीं है तो चूड़ी में मौली धागा बांध करके आप कहीं पे भी टांग सकती हैं, लेकिन ध्यान रहे टूटा हुआ चूड़ी एक भी नहीं होना चाहिए। अब उस चढ़ाया हुआ डब्बा का आधा चूड़ी रख करके आधा चूड़ी आपको अपने साथ में ले आना है और इस चूड़ी को आपको उसी दिन यानी कि सोमवार के ही दिन दोनों हाथ में पहन लेना है। अगर आपके पास आठ चूड़ी है तो आप चार चढ़ाइएगा और चार लेकर के दोनों हाथ में पहन लीजिएगा। कहा जाता है कि माँ पार्वती को चढ़ाया हुआ कोई भी सामान यानी कि शिव शक्ति, शिव भगवान में ही माँ पार्वती भी समर्पित है। अगर आप शिवलिंग पे जल अभिषेक करती हैं, बेलपत्र चढ़ाती हैं, पूजा पाठ करती हैं, तो उनके साथ साथ आपको गौरी माँ का भी विशेष रूप से पूजा पाठ करना है। वह उठाया हुआ चूड़ी अगर आप पहनती हैं पूरे सावन, आपके घर में कभी भी धन की कोई कमी नहीं होगी, ना ही कोई घर में कभी भी दुखों का समाचार आएगा। लेकिन ध्यान रहे, चूड़ी एक भी टूटा हुआ नहीं होना चाहिए, क्योंकि टूटा हुआ चूड़ी से नेगेटिव एनर्जी घर में आ जाएगा। अगर आपका चूड़ी टूटा हुआ है तो आप उसे निकाल दें। दो चूड़ी अगर आपके पास है तो आप दो चूड़ी ही माता रानी को चढ़ाइएगा, लेकिन चूड़ी टूटा हुआ बिल्कुल नहीं होना चाहिए। सावन में अक्सर महिलाएं हाथों में चूड़ी तो पहनती हैं, लेकिन पहनते पहनते चूड़ी टूट जाती है। इसका कहीं ना कहीं कोई ना कोई नेगेटिव बात होता है। अगर आपको जानना है तो हमें कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। साथ ही साथ सावन में महिलाओं द्वारा टूटा हुआ चूड़ी को इधर उधर फेंकना, वह भी आपके लिए अशुभ बात होता है। इससे क्या होता है, नहीं होता है, आपको अगर किसी भी तरह का मन में कोई भी शंका है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों, सोमवार के दिन यानी कि 10 जुलाई पहला सोमवार के दिन आपको कुछ और ख़ास बातों का ध्यान देना है। बहुत घरों में देखा गया है कि व्रत के समय महिलाएं पूजा पाठ करके आने के बाद घर में शरबत या किसी भी तरह का फल का सेवन करती है, लेकिन व्रत करके फलहार करने का भी एक अपना समय होता है। 12 बजे के पहले कहा जाता है कि पहली पहर है, 12 के बाद दूसरी पहर, 3 के बाद तीसरी, तो 6 के बाद चौथी पहर। आपको किस पहर में एक बार व्रत में खाना है वह आप जानना चाहती हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप रात में दूध पीती हैं, जैसा कि बहुत घरों में देखा गया है कि रात में साबूदाना का सेवन होता है, नहीं तो दूध और थोड़े से फल खाकर भी पूजा को संपन्न किया जाता है।
एक बात का आपको हमेशा ध्यान रखना है कि चाहे आपका शरीर बीमार हो या किसी को भी किसी भी तरह का दिक्कत हो, सोमवार के दिन आपको दूध में हल्दी मिलाकर कभी नहीं पीना चाहिए, खास तौर पे व्रत के दौरान। ऐसा करने से आपका व्रत कहीं ना कहीं टूट जाता है, इसलिए आप हल्दी का प्रयोग मत कीजिएगा। अगर आप रात में चाहती हैं तो कुट्टू का आटा का आप रोटी बना सकती हैं, उसके साथ आलू का कोई भी चीज़ का सामान बना के आप खा सकती हैं, लेकिन दूध के साथ आपको हल्दी का प्रयोग नहीं करना है। अगर आप आलू का कोई सामान बना रही हैं तो आप उसमें हल्दी का प्रयोग कर सकती हैं, लेकिन दूध में मत कीजिएगा। साथ ही साथ दोस्तों, यह बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली सावन है। भाग्यशाली स्त्रियां अगर इस सावन अपनी विवाह करना चाहती हैं या अपनी बेटों बेटी बेटों के विवाह करना चाहती हैं तो उसके लिए इस बार का सावन बहुत ही खास है। लेकिन कुछ उपाय है जो करने से ही आपको यह चीज़ की प्राप्ति होगी। तो आपको जानना है तो हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में। धन्यवाद।